Hello friends, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका अपने चैनल पर। दोस्तों, कई लोगों के मन में ये डाउट्स होते हैं कि यहाँ पर mix content यानी कि मिक्स वीडियोस अपन डालेंगे और यहाँ पर किसी और की वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करेंगे तो यहाँ पर अपना जो चैनल है वो मोनेटाइज होगा कि नहीं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका चैनल बिल्कुल मोनेटाइज होगा। इसी तरह के यहाँ पर काफ़ी डाउट्स हैं जो कि मैं इस वीडियो में क्लियर कर देने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी डिटेल यानी कि इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो कि mix content क्या होता है, तो यहाँ पर मैं आपको दो कैटेगरी बताने वाला हूँ और यहाँ पर कुछ नियम कानून होते हैं तभी जाके आपका चैनल है जो कि मोनेटाइज होता है अगर आप किसी और की वीडियोस को यूज करते हैं तो। यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि यहाँ पर जो mix content सबसे पहले यहाँ पर किस कैटेगरी का आप अगर आप डालते हो, जैसे आपने किसी यूट्यूबर की वीडियो उठा ली, ठीक है, और उसमें आपने काफ़ी एडिटिंग कर दी, उसमें इधर वीडियो को इधर उधर ऐड कर दिया या फिर उसको तोड़ दिया, मरोड़ दिया, या फिर उसमें जो कि उसको मॉडिफाइड कर दिया और यहाँ पर कुछ चीज़ें उसमें आपने अपनी ऐड ही नहीं की और उसको आपने YouTube channel पर आप अपलोड कर दिया। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पर वो वीडियो आपकी मोनेटाइज नहीं होगी, यानी कि इस कैटेगरी के आपके YouTube channel है तो वो मोनेटाइज नहीं होंगे। और यहाँ पर दूसरा वाला मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर जैसे आप लोगों ने देखा होगा यूट्यूब पर कई सारे जो टिकटॉकर होते हैं उनकी वीडियोज को अपलोड कर दिया करते थे, यानी कि जो कि कुछ सेकंड्स की वीडियोज होती है उनको ऐड कर करके और यहाँ पर 5 मिनट की वीडियोज बनाकर उनको अपलोड किया करते थे। वो वीडियोज भी मोनेटाइज नहीं होती हैं। यहाँ पर कई लोग इस तरह की मतलब कमेंट करते हैं कि टिकटॉक वाली वीडियो या फिर किसी और की वीडियोस यहाँ पर मोनेटाइज हो जाएंगे कि नहीं। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल नहीं होंगी, ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर एक तरह का एक कैटेगरी ये भी है कि अगर आप कहीं जाते हो, ठीक है, और किसी प्लेस का आप नॉर्मली वीडियोस बनाकर उसे अपलोड कर देते हो यूट्यूब पर, तो वो वीडियो आपकी मोनेटाइज होगी कि नहीं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं क्लियर कर देता हूँ कि वो वीडियो भी आपकी मोनेटाइज नहीं होगी, क्योंकि उसमें आपने कुछ अपना मतलब दिया ही नहीं, ना ही आपने उसमें अपनी वॉइस दी, ना आपने उसमें अपना फेस दिया और कुछ भी आपने उसमें बताया नहीं, उसका कोई मतलब है ही नहीं, मतलब वैल्यू ही नहीं है उस वीडियो की, तो वो वीडियो भी मोनेटाइज नहीं होती है। अब मैं बात करूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर कौन सी मतलब टाइप की वीडियोस बनाते हो जो कि आप mix content में ही और वो वीडियोस हो जाएंगे, जो कि वो वीडियोस मोनेटाइज होंगी कि नहीं, उनके बारे में बता देता हूँ। वो वीडियोस हैं जो कि मोनेटाइज होंगी। तो यहाँ पर कौन कौन सी टाइप्स होते हैं जो कि mix content में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका जो चैनल है वो मिक्स कैटेगरी का है। जैसे यहाँ पर आप यूट्यूब पर जैसे mix content में जैसे आपका जो चैनल है वो टेक कैटेगरी का है या फिर ब्लॉगिंग का है या फिर गेमिंग का है, और यहाँ पर आपका एक चैनल है जिस पर आप मतलब ऐसे अपलोड करते हैं वीडियोस और वहां पर आप कभी कभी कोई ब्लॉग की वीडियोस डाल दिए हो या फिर आप कभी कोई गेमिंग की वीडियोस डाल दिए हो। तो यहाँ पर आप लोगों को एक चीज मैं क्लियर करता हूँ जो कि यूट्यूब की Policy में बोलता है यूट्यूब कि यहाँ पर उसका मतलब किसी चैनल का एक थीम होना चाहिए, यानी कि एक निच होना चाहिए। तो उसी टाइप की अगर आप वीडियोज डालेंगे उस चैनल पे तो वो चैनल पक्का मोनेटाइज हो जाएगा। लेकिन बशर्ते यहाँ पर आपकी जो है 80% यहाँ पर जो वीडियोज हैं वो उसी मतलब कैटेगरी की होनी चाहिए जो कि आपका चैनल है, यानी कि टेक का है तो 80% लगभग वीडियोस यहाँ पर आपकी टेक की होनी चाहिए। बाद बाकी वीडियोस अगर आप कुछ डाल देते हैं जो कि ब्लॉग की या गेमिंग की, तब भी आपका चैनल है जो कि मोनेटाइज हो जाता है। क्योंकि यहाँ पर मैं बात करूँ तो मेरे एक दोस्त का है जो कि चैनल न्यूज़ का, और उस पर कुछ वीडियो उसने ऐसे ही मतलब पढ़ाई से रिलेटेड वीडियोज डाल दी थी जो कि मतलब पढ़ाई से रिलेटेड, तो वो मतलब चैनल भी मोनेटाइज हो गया था। तो इस तरह से कुछ mix content चल जाता है, क्योंकि यूट्यूब यहाँ पर जब आपका चैनल रिव्यू में जाता है तो वो वहां पर वो जो वीडियो पर ज्यादा व्यूज आते हैं उनको चेक करते हैं। अगर आपकी पढ़ाई वाली वीडियोज पे भी अगर ज्यादा व्यूज आ गए हैं तो वो चल जाता है थोड़ा बहुत, लेकिन अगर आपकी मतलब ज्यादा ही mix content है तो वो नहीं चलता। अब मैं यहाँ पर दूसरा जो कि अगर आप किसी वेबसाइट से या फिर ऐसे मतलब कोई वीडियोस हैं जो कि आप उठा लेते हो, ठीक है, जो कि नॉन कॉपीराइट वीडियोस हो या फिर क्रिएटिव कॉमन वीडियोस हो या फ्री कॉपीराइट म्यूजिक हो, तो वो वीडियोस भी यहाँ पर अगर आप उसमें मतलब उनको यूज करते हो और उनमें अपनी फेस वैल्यू या फिर अपनी वॉइस दे देते हो तो वो वीडियोस भी आपकी मोनेटाइज हो जाती हैं। यहाँ पर मैं बात करूँ तो जैसे वो होती है ना कि मतलब कुछ वीडियोस ऐसी होती हैं जिनको आप मतलब ये क्रिएटिव कॉमन वीडियोस होती हैं, ठीक है, तो ये इन वीडियोस को भी अगर आप मतलब बिना फेस वैल्यू और इनके अपलोड कर देते हो जैसे कहीं से उठा के, तो वो भी मोनेटाइज नहीं होती हैं। तो सारी चीजें यहाँ पर मैंने आपको लगभग समझा दी हैं। कुछ अगर रह भी रहा है तो वो मेरे को जरूर बताना, क्योंकि mix content यहाँ पर कुछ कुछ टाइप के मतलब मोनेटाइज हो जाते हैं, लेकिन जो मैंने बताए हैं उस कैटेगरी के ही होंगे और जो नहीं बताए वो उस कैटेगरी के नहीं होंगे। तो सारे डाउट्स यहाँ पर आपके क्लियर हो गए। अब उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आया। वीडियो अच्छी लगा तो वीडियो को Like करना, फ्रेंड लोगों को शेयर जरूर कर देना फेसबुक व्हाट्सएप पर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं इसी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड लक।